आखिर hanuman beniwal को हो क्या गया है? कई लोग कह रहे हैं कि मानसिक दिवालियापन हो गया है। कई लोग कह रहे हैं कि hanuman beniwal अपने आप के कंट्रोल में नहीं है। ऐसा हो क्यों रहा है? आए दिन उनके सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहे हैं जिसमें वो प्रचार प्रसार के दौरान कुछ ऐसी बातें कहे जा रहे हैं जिनके सियासी मायने अलग ही निकलकर सामने आ रहे हैं। और जिस तरह से उन्होंने उपराष्ट्रपति के ऊपर जो कटाक्ष किया, जो भाषण दिया, वो भी काफी निंदनीय है। और उसी वजह से जो ढेरों सवाल यहाँ राजनीतिक गलियारों में खड़े हो गए हैं, उनका जवाब अब जनता मांगेगी। और जिस तरह से लोक चुनाव, अ, लोकसभा चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं और, अ, चुनावों के नजदीक आते ही उनके जो भाषण हैं वो बहुत वियर्ड होते जा रहे हैं। क्यों उन्होंने जगदीप धनखड़ को इतना बेकार शब्द कहा, भाषण दिया उनके बारे में, और जिस तरह से उन्होंने राजाराम मील के लिए भी बोला, वो सब कुछ हम आपको बताएँगे कि इसके क्या इम्पैक्ट पड़ सकते हैं आने वाले चुनावों पर। इसलिए जुड़े रहेगा आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूँ चेतना शर्मा। इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हमारे editor in chief Varun Bhansali ji. तो सोशल मीडिया पर जो वीडियोस वायरल हो रहे हैं, अ, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को hanuman beniwal ने कह डाला कि आप सरपंच का चुनाव तो लड़ डालिए, तो ऐसा कौन सा ओवर कॉन्फिडेंस उनमें आ गया है, अ, कांग्रेस से गठबंधन करने के बाद?
ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, ये hanuman beniwal का अस्तित्व का संकट है जो कहीं ना कहीं गहरा रहा है और उस संकट की वजह से वो लगातार बौखला रहे हैं। आप ये समझिएगा कि hanuman beniwal में क्या बदलाव आए और ये बदलाव क्यों आए, उस पर हम ज़्यादा डिस्कशन करेंगे तो बहुत सारी बातें सामने आएँगी। समझने वाली बात यह है कि वो hanuman beniwal जो अपनी जनता के लिए अड़िग हुआ करते थे, वो hanuman beniwal जो अपने मुद्दों को उठाने के लिए जाने जाते थे, वो hanuman beniwal जो किसान और जवान के लिए हर हद तक लड़ जाते थे, वो hanuman beniwal जिनकी जुबान कहीं ना कहीं अपने मुद्दों पर पूरी तरह से स्टैंड लेने के लिए जानी जाती थी, उन hanuman beniwal को एकदम से ऐसा क्या हो गया कि वो hanuman beniwal ना तो किसान आंदोलन में सक्रिय होते हैं और बस गीदड़ भपकी देकर चुप हो जाते हैं, ना कोई आंदोलन करते हैं, ना ही वो किसी भी स्टैंड पे अपने कायम रहते हैं। और एक बार जब इतनी जबरदस्त हार हो जाती है, तीन सीटों से एक विधानसभा सीट पे आ जाते हैं, वो भी मामूली वोटों के अंदर से जीतते हैं और संसद की सीट चली जाती है। उसके बाद ये बौखलाहट इसलिए हो रही है क्योंकि hanuman beniwal को कहीं ना कहीं ज्ञान हो गया कि जो संसद की सीट में जीता उसके पीछे वजह ये थी कि मैं एनडीए का घटक था और अब एनडीए से मैंने जब दुश्मनी मोल ले ली तो कहीं ना कहीं जनता थोड़ा सा नाराज हुई, पर उसके बाद फिर मैं चला गया आम आदमी पार्टी के पास, फिर चला गया आ, एक दूसरी पार्टी के साथ जो कि भीम आर्मी के नाम से भी कहलाती है, और फिर मैं वापस आ, आया तो पहुंच गया इंडिया गठबंधन में, जहां मेरे hanuman beniwal के पिताजी मना किया करते थे कि कांग्रेस के पास कभी मत जाना।
हम्म।
ऐसे में इस पूरे ट्रेल से जनता को यह समझ में आया कि hanuman beniwal जो अपने स्टैंड पे क्लियर रहते थे वो लगातार अपना पाला बदल रहे हैं। दूसरी बात यह समझ में आई कि पिछली बार नागौर के सांसद रहते हुए hanuman beniwal क्यों इतना ज्यादा काम करा पाए थे, क्योंकि वो एनडीए के घटक थे, उनकी प्रधानमंत्री मोदी से बहुत अच्छी दोस्ती थी, इसलिए वो इतना ज्यादा काम करा पाए। लेकिन उन्होंने वो भी तोड़ दी।
जी।
इससे जनता को क-, और उसके पीछे जो वजह थी वो भी जनता समझती थी। पहली वजह ये थी एनडीए का घटक तोड़ने के पीछे कि किसान के विरोध में तीन बिल ले आए, वो बिल वापस कर दिए, फिर वापस क्यों नहीं गए ये भी लोग सोचते हैं, क्योंकि जनता का फायदा तो उसी में था, उनका तो ज्यादा से ज्यादा विकास कार्य हो रहा था। लेकिन hanuman beniwal ने वो नहीं देखा और अब hanuman beniwal को ये रियलाइज हो रहा है कि हाँ मैंने गलती कर दी।
जी।
अब इस रियलाइजेशन के बाद वापस बैक तो जा नहीं सकते, इसलिए बौखलाहट बाहर निकल कर आ रही है और ये बौखलाहट साफ तौर पे बता रही है कि hanuman beniwal भी जान रहे हैं कि ज्योति मिर्धा से पर्सनल दुश्मनी मोल लेने के चक्कर में चले तो गए कांग्रेस के साथ, लेकिन अब कांग्रेस के साथ जाकर जीतना बहुत मुश्किल है। ये hanuman beniwal को पता चल रहा है और वो जो पता चलने का आत्मबोध है वो ही बौखलाहट बन के हर जगह पर निकल रहा है। इसीलिए तो उपराष्ट्रपति के खिलाफ इस तरह के बयानबाजी करना कहाँ की शोभा देता है। खुद जाट जाति में बिखराव पैदा कर रहे हैं hanuman beniwal। उनको ये समझ नहीं आ रहा कि आज तमाम सारी जाट बिरादरी जो भारत की है उनके लिए सबसे शीर्ष पद पर उनका प्रतिनिधित्व कौन कर रहा है, जगदीप धनखड़ कर रहे हैं। रा-, वाइस प्रेसिडेंट का पद नॉमिनेट होकर आता है और उन्होंने अपने जीवन में कुछ ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया है, बड़े वकील बन गए, बड़े वकील होने के बाद, अ, राज्यपाल रहे, कलकत्ता के राज्यपाल रहते हुए बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, वेस्ट बंगाल के राज्यपाल रहते हुए कलकत्ता में बहुत अच्छा काम किया उन्होंने। ये सब कुछ देखते हुए वो वाइस प्रेसिडेंट बनाए और नॉमिनेट किया गया है। आप उस नॉमिनेशन को, उस संवैधानिक प्रक्रिया का मजाक उड़ा रहे और आप ही की कौम का वो सदस्य जो सबसे ऊपर बैठा है, सबसे शीर्ष पद पर बैठा है, उसका मजाक उड़ाते हुए देख रहे हैं।
देखिए, सम्मान देना और सम्मान लेना, आपने सुना होगा एक हाथ दे और एक हाथ ले वाला हिसाब किताब आजकल होता है, लेकिन hanuman beniwal इस हिसाब किताब से बिल्कुल उलट चल रहे हैं।
हिसाब किताब से तो उलट चल रहे हैं, लेकिन वो खुद अपना राजनीतिक सुसाइड क्यों कर रहे हैं, मुझे ये समझ नहीं आ रहा।
आप जाट लॉबी से वोटों की अपेक्षा रखते हो और उनके पूरी कौम में जो सबसे शीर्ष पद पे बैठा है उसी का अपमान कर रहे हो, क्या लोगों को ये अच्छा लगेगा? लोग तब के hanuman beniwal और अब के hanuman beniwal में इतना सारा अंतर निकाल चुके हैं। पहले तो दल बदलू होने का अंतर निकल गया, उसके बाद अपने स्टैंड पे अपने मुद्दों पे नहीं रहने का स्टैंड निकल गया, उसके बाद जिस पार्टी से के लिए कसम खाई थी उस पार्टी के साथ नहीं जाऊंगा, पिताजी कहा करते थे उस पार्टी के साथ चले गए।
जी।
तो कहीं ना कहीं खुद hanuman beniwal बोलते थे, राहुल गांधी को पप्पू बोला उन्होंने, उन्होंने बोला सोनिया गांधी कहीं ये तो कोरोना नहीं लेकर आ गई है, आज उन्हीं के साथ जाकर बैठ गए। तो कहीं ना कहीं ये सब लोग देख रहे हैं, समझ रहे हैं। उसके बाद अब उपराष्ट्रपति का अपमान कर रहे हैं। अरे कुछ भी हो, किसी भी वजह से, चाहे चु-, चुनाव होने की वजह से, चाहे जनता ने इलेक्ट करके भेजा उसकी वजह से, या फिर अपने, अ, जो क्वालिफिकेशंस हैं, अपने काम के बूते जो नॉमिनेशन हुआ है उसके बूते भले ही पहुंचे हो वो, लेकिन दूसरा देश का सबसे बड़ा पद है उस पर पहुंचे हैं। आप अपने कौम के उस योद्धा का अपमान कर रहे हो।
और ये सब सिर्फ इसलिए हो रहा है कि उनकी राजनीतिक रोटियां अच्छे से सिक जाए, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं सिकती हुई नजर नहीं आ रही।
नहीं नहीं, ये इसलिए हो रहा है कि राजनीतिक रोटियां नहीं सिक पा रही है, बौखलाहट है ये उसकी।
जी।
अगर सिक पाती तो ये बौखलाहट होती नहीं। दिख रहा है ना hanuman beniwal को कि भाई एनडीए से दूर होके तीन दल बदलने के बाद विधानसभा चुनाव में मैं पहले तीन सीटें लेकर आया था, अब एक सीट लेके आ रहा हूं, वो भी मुश्किल से मिली है। आ-, अधिकतर राउंड तक तो आप कम थे और उसके बाद आप आखिरी में जीते हो, वो आपको मुश्किल से मिली है, ये आपको दिखाई दे रहा है।
जी। और
अब आपने उसके बाद वो पाला बदल लिया वापस से, जो कभी जिस राह पे आप जाते नहीं थे। तो जनता को तो समझ में आ रहा है, hanuman beniwal को भी समझ में आ रहा है कि तब ऐसा रिजल्ट था विधानसभा में, तो लोकसभा में तो इससे भी बुरा होना है।
और पिछले दिनों उनकी ये बौखलाहट इसलिए भी सामने आई थी एक वीडियो के जरिए, अ, उसको सुना हो आपने तो शायद उसमें उन्होंने, अ, ये जो हार का जो ठीकरा है वो कांग्रेस के सर फोड़ने की भी तैयारी कर ली।
उन्होंने कई बार बोला, मतीरा बोला कांग्रेस को, अपोजिशन को मतीरा बोला, बोला और किस तरीके से इंडिया गठबंधन काम कर रहा है ये बोला। उन्होंने ये भी बोला कि मैं तो लड़ना ही नहीं चाहता था, मुझे तो जबरदस्ती भेजा गया।
हम्म।
ये सब आखिरी में बोलने का एक ही मतलब होता है कि आपको प्रत्यक्ष रूप से आपकी हार जो है वो प्रकट हो चुकी है आपके सामने, बस दुनिया के सामने प्रकट होना बाकी है। इतना राजनीतिक अनुभव है hanuman beniwal को कि वो भांप जाते हैं स्थितियां, और इस बार वो भांप गए हैं कि हाँ कुछ जबरदस्त गलत हो रहा है। और hanuman beniwal जिस पर्सनल दुश्मनी की वजह से ये इलेक्शन लड़ रहे हैं, मैं कहता हूं कि अगर वो पर्सनल दुश्मनी उलट हो गई और ज्योति मिर्धा चुनाव जीत गई तो फिर hanuman beniwal क्या करेंगे, किसके पास जाएंगे, अब उनके पास कौन बचेगा जाने के लिए, आरएलपी का अस्तित्व क्या रहेगा, नागौर की जनता का जो विश्वास था वो कहाँ जाएगा। ये सब कुछ hanuman beniwal को अंदर ही अंदर खा रहा है और इसलिए hanuman beniwal के मुंह से ये सब निकल रहा है।
और ये तमाम सारे सवाल जो इन्होंने गिनाए हैं वो हम यहाँ पर छोड़कर जा रहे हैं। अ, आपको क्या लगता है, आपने सुना है ये पूरा वीडियो और समझ पा रहे हैं इस तथ्य को कि hanuman beniwal खुद ही अपना राजनीतिक करियर खत्म करने पर तुले हुए हैं। तो आप भी दीजिएगा इन सारे सवालों का जवाब, इंतजार रहेगा कमेंट बॉक्स में, नजर बनी रहेगी मेरी। और कैसा लगा वीडियो ये जरूर बताइएगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए rajasthan samvad। नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है, क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए जरूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।